नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। पानी के साथ इस फल के चूर्ण का सेवन मधुमेह को ठीक करता है तो दूध के साथ शारीरिक शक्ति बढ़ाता है। ये बुढ़ापा दूर कर हमेशा जमा रखता है। जी हाँ, मधुमेह या डायबिटीज हाल के सालों में होने वाला सबसे खतरनाक जीवन शैली रोग माना जाता है। हर साल कई हजार लोग इससे प्रभावित होते हैं। आइए जानते हैं मधुमेह के बारे में, जिसे लोग आम बोलचाल की भाषा में शुगर भी कहते हैं। किसी भी कार्य को करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। शरीर को भी ऊर्जा की आवश्यकता होती है और शरीर इसकी पूर्ति शरीर में उपलब्ध ग्लूकोज से करता है। रक्त से ग्लूकोज इंसुलिन नामक हार्मोन के द्वारा कोशिकाओं में पहुंचकर ऊर्जा प्रदान करता है। शरीर में इंसुलिन का उत्पादन अग्नाशय के द्वारा होता है। भोजन शरीर में जाकर ग्लूकोज में परिवर्तित हो जाता है और ग्लूकोज रक्त में मिल जाता है। मधुमेह रोगी शरीर में उपलब्ध ग्लूकोज का पूरा उपयोग नहीं कर पाता है। मधुमेह चयापचय विकार है। रक्त में ग्लूकोज की बढ़ती हुई मात्रा का अगर सही समय पर उपचार नहीं किया जाए तो यह शरीर के महत्वपूर्ण अंगों के लिए काफ़ी नुकसानदायक होती है। लोग जवान बने रहने के लिए कई तरह के कॉस्मेटिक्स का उपयोग करते हैं, लेकिन कॉस्मेटिक्स त्वचा को बहुत अधिक नुकसान पहुंचाते हैं, जिसके कारण समय से पहले ही अधिक उम्र दिखाई देने लगती है। दरअसल उम्र पर असली असर खान पान का पड़ता है, कॉस्मेटिक्स का नहीं। इसीलिए हमेशा जवान बने रहने के लिए, जवानी को फिर पाने के लिए या हमेशा जवान बने रहने के लिए आयुर्वेद में अनेक जड़ी बूटियों के नाम दिए गए हैं, जिनसे बुढ़ापा दूर रहता है। आज हम आपको अपने इस वॉइस ओवर के माध्यम से मधुमेह और बुढ़ापा दूर करने के लिए एक औषधि बता रहे हैं, जिसका नाम गुलर है। इससे आप इन दोनों समस्याओं से निजात पा सकते हैं। आइए जानते हैं इसके बारे में। मधुमेह, एक चम्मच गुलर के फलों के चूर्ण को एक कप पानी के साथ दोनों समय भोजन के बाद नियमित रूप से सेवन करने से पेशाब में शर्करा आना बंद हो जाता है। इसके साथ ही गुलर के कच्चे फलों की सब्जी नियमित रूप से खाते रहना अधिक लाभकारी होता है। मधुमेह रोग ठीक हो जाने के बाद इसका सेवन करना बंद कर देना चाहिए। शारीरिक शक्तिवर्धक, जी हाँ, पका हुआ गुलर सुखाकर पीसकर चूर्ण बना लें। इस चूर्ण में इसी के बराबर की मात्रा में मिश्री मिलाकर किसी बोतल में भर कर रख दें। इस चूर्ण में से दो चम्मच की मात्रा गर्म दूध के साथ सेवन करने से शारीरिक शक्ति बढ़ जाती है। इसका सेवन करने से दंपति वैवाहिक सुख को भोगते हुए स्वस्थ संतान को जन्म देते हैं।
शरीर को शक्तिशाली बनाना। जी हाँ, लगभग 100 ग्राम की मात्रा में गूलर के कच्चे फलों का चूर्ण बनाकर इसमें 100 ग्राम मिश्री मिलाकर रख दें। अब इस चूर्ण में लगभग 10 ग्राम की मात्रा में रोजाना दूध के साथ लेना है आपको। इससे शरीर को भरपूर ताकत मिलती है, आप हमेशा जवां बने रहेंगे और शरीर हिष्ट-पुष्ट बन जाएगा। मधुमेह में यह फायदेमंद होता है। जी हाँ, दिन में एक बार दो चम्मच करेले के रस का सेवन करें। दिन में दो बार एक चम्मच मेथी के पाउडर का सेवन पानी के साथ अवश्य करें। दिन में एक बार दो चम्मच कड़वी लौकी के रस को एक चम्मच आंवला के रस के साथ मिलाकर सेवन करें। प्रतिदिन एक घंटा व्यायाम जरूर करें, आपको लाभ होगा। तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।